नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे घोडों के बारे में और जानेंगे कुछ रोचक तथे जो आप नहीं जानते होंगे दोस्तों आगे बढ़ने से पहले important request है कृपिया आप हमारे YouTube चैनल को subscribe कर दे ताकि आपको हमारे आगे आने वाले वीडियो के बारे में सबसे पहले पता चल सके Fact No.1 घोड़े अपने कानों से समबाद कर सकते है क्या आप जानते हैं कि घोड़े अपने कानों से समबाद कर सकते है घोड़ों में अपने कानों को विभिन दिशाओं और कोड़ों में घुमाने की क्षमता होती है, जो विभिन प्रकार की भावनाओं और संदेशों को व्यक्त कर सकते हैं उदाहरण के लिए एक घोड़ा जो सतर्ख है और ध्यान दे रहा है उसके कान आगे की ओर हो सकते हैं जबकि एक घोड़ा जो घबराया हुआ या उत्तेजित महसूस कर रहा है उसके कान उसके सिर के पीछे-पीछे की ओर लगे हो सकते हैं घोडे के कान की गतिविधियों पर ध्यान देकर आप ये जान सकते हैं कि वो कैसा महसूस कर रहा है और क्या सोच रहा है फैक्ट नमब दो घोडों का पाचन तंत्र अनोखा होता है घोडों में एक अनोखा पाचन तंत्र होता है, जो उन्हें कई अन्य जानवरों से अलग करता है घोडे शाकाहारी होते हैं, जिसका अर्थ है कि वे केवल पौधे खाते हैं पौधों में पाए जाने वाले कठोर सेलुलोस फाइबर को तोड़ने के लिए घोडों के पास एक जटिल पाचन तंत्र होता है, जिसमें एक बड़ा सीकुम और कोलन शामिल होता है इससे उन्हें अपने भोजन से जितना संभव हो उतना पोशन प्राप्त करने और चारे के आहार पर जीवित रहने की क्षमता मिलती है घोडों में गंध की अविश्वसनिय सेंस होती है घोडों में गंध की अद्भुत क्षमता होती है, जो उन्हें एक मील दूर से भी गंध का पता लगाने की अनुमती देती है ऐसा इसलिए है क्योंकि घोडों के पास एक विशेश घ्रान प्रणाली होती है जो विभिन गंधों के प्रती अत्यधिक संबेदन्शील होती है वे गंध की इस भावना का उप्योग अन्य घोडों की पहचान करने और अपने वातावरण में शिकारियों या अन्य संभावित खत्रों का पता लगाने के लिए करते हैं फैक्ट नंबर चार घोडों में मानविय भावनाओं को पढ़ने की प्राकृतिक शमता होती है जो उन्हें महान साथी और थेरपी जानवर बनाती है शोट से पता चला है कि घोडे किसी व्यक्ति की शारीरिक भाषा और भावनाओं में सूक्षम परिवर्तनों पर प्रतिक्रिया करने में सक्षम होते हैं और वे उन भावनाओं को व्यक्ति के सामने प्रतिबिम्बित कर सकते हैं ये लोगों को तनाव और चिंता को प्रबंधित करने में मदद करने के लिए एक शक्तिशाली साधन हो सकता है फैक्ट नमबर पाँच घोडे खड़े होकर भी सो सकते हैं घोडों में खड़े होकर सोने की एक अनोखी क्षमता होती है इसके लिए उनके पैरों में एक लॉकिंग तंत्र होता है जो उन्हें बिना गिरे आराम करने की अनुमती देता है इससे उन्हें सतर्क रहने और पल भर में भागने के लिए तयार रहने की अनुमती मिलती है जो जंगल में जीवित रहने के लिए महत्वपूर्ण है फैक्ट नमबर छे, घोडों का एक अनूठा सोशिल स्ट्रक्चर होता है घोडों की एक अनूठी सामाजिक सनरचना होती है जो एक पदानुक्रम पर आधारित होती है जिसे पेकिंग ओडर के रूप में जाना जाता है घोडों के जुंड में प्रमोख घोडा आमतोर पर नेता होता है और समूव को भोजन, पानी और आश्रय की ओर ले जाने के लिए जिम्मेदार होता है जुंड के अन्य घोडे नेता के पीछे पंक्ती में आते हैं ये सामाजिक सनरचना जुंड को संगठित रखने में मदद करती है और यह सुनिश्चित करती है कि प्रत्य घोडा जीवित रहने के लिए आवश्यक संसाधनों तक पहुँचने में सक्षम है फैक्ट नमबर साथ घोडों की याददाश्ट अद्भुत होती है घोडों के पास एक अद्भुत स्मृती होती है जो उन्हें वर्षों तक लोगों, स्थानों और अनुभवों को याद रखने की अनुमती देती है यही कारण है कि घोडों को जटिल दिन चर्या करने और प्रत्येक चाल से जुड़े संकेतों को याद रखने के लिए प्रशिक्षित किया जा सकता है इसके अतिरिक्त घोडों को उन लोगों को पहचानने और प्रतिक्रिया देने के लिए जाना जाता है जिन्हें उन्होंने वर्षों से नहीं देखा है जो उनकी प्रभावशाली स्मृति का प्रमान है घोड़े पैदा होने के कुछ घंटों के भीतर ही दोड सकते हैं ऐसा इसलिए है क्योंकि वे एक शिकारी जानवर है और जीवित रहने के लिए उन्हें शिकारियों से बचने में सक्षम होने की आवश्शकता है घोड़े के बच्चे जन्ग के कुछ ही मिन्टों के भीतर खड़े होने में सक्षम हो जाते हैं और कुछ घंटों के भीतर चलने और दोडने में सक्षम हो जाते हैं इतनी कम उम्र में दोडने की यह शमता जंगल में उनके जीवित रहने के लिए महत्वपूर्ण है फैक्ट नमबर नौ घोडों के पास कम्यूनिकेशन की एक जटिल प्रणाली होती है जिसमें शारीरिक भाषा, स्वर और गंध शामिल होती है संबाद करने के लिए अपने कानों का उप्योग करने के अलावा घोडे भावनाओं और संदेशों को व्यक्त करने के लिए अपनी पूँच, सिर और शरीर की मुद्रा का भी उप्योग करते हैं वे अन्य घोडों के साथ संबाद करने के लिए विनीज, निकर्ज और सनौट सेहित विभिन प्रकार के स्वरों का भी उप्योग करते हैं अंत में घोडे अपने क्षेत्र को चिनित करने और अन्य घोडों के साथ समवात करने के लिए गंध का उपयोग करते हैं प्रतिये घोडे में एक अनोखी गंध होती है जो जुंड में दूसरों को इसकी पहचान कराती है फैक्ट नंबर दस हजारों वर्षों से घोडों को पालतू बनाया जाता रहा है घोडों ने मानव इतिहास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है परिवहन और कृशी से लेकर युद्ध और खेल तक घोडों का उपयोग पूरे इतिहास में व्यापक उद्देशों के लिए किया गया है आज भी घोडों का उपयोग इन्ही अनेक उद्देशों के लिए किया जाता है जैसे हम करते हैं अंत में हम उम्मीद करते हैं कि आपको घुड़ो और उनके आकरशक सीक्रेट घुड़ों के बारे में और जानने में मज़ा आया होगा आपको सबसे दिल्चस्प तथे क्या लगा? हमें नीचे कमेंट में बताएं और हमेशा की तरह अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो लाइक बटन पर क्लिक करना और हमारी चैनल को सबस्क्राइब करना न भूले ताकि आपको हमारे आगे आने वाले और भी ज्यादा इंट्रस्टिंग कंटेंट के बारे में सबसे पहले पता चल सके अधिक जानकारी के लिए हमारी वेबसाइट factober.com को विजीट करें